ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें, अपना कीमती समय निकालकर ज़रूर पढ़ें। एक, तरी वाली मसालेदार सब्जी में चुपचाप एक छोटा टुकड़ा अमूल बटर का डाल दें, सब्जी का रंग निखर जाएगा। दो, खाना बनाते वक्त सेहत को स्वस्थ बनाए रखने के लिए कम तेल का इस्तेमाल करें। खाना बनाने के लिए कभी नॉन स्टिक बर्तन का इस्तेमाल नहीं करें। तीन, भरवा प्याजें भरने वाले मिश्रण में थोड़ा सा चाट मसाला डालने से बेहतरीन स्वाद आता है। चार, अगर आप कोई भी मीठी चीज़ खाते हैं तो उसके बाद गुड़ का सेवन ज़रूर करें, इससे आपको शुगर की समस्या नहीं होगी। पाँच, अगर सब्जी में नमक ज़्यादा हो तो एक बड़ा आलू छीलकर उसके दो टुकड़े करके सब्जी में काट कर डाल दें, आलू अतिरिक्त नमक को सोख लेगा। छः, किचन की टाइल्स पर किसी तरह के दाग धब्बे हैं तो दाग धब्बों को पहले सिरके से पोंछकर उसके बाद गर्म पानी में साबुन मिलाकर साफ करें। सात, कांच की वस्तुओं को साफ करने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में एक कॉफ़ी का पाउच डालना है। इसके बाद आप इसमें दो चम्मच पानी डालें और अच्छे से मिला लें। अब इसमें एक नींबू काट कर डालें। अब आप इस घोल को अपनी कांच की वस्तुओं पर लगाएं, हल्के हाथों से रगड़ें और पानी से धो लें। इस तरह आपकी कांच की वस्तुओं की चमक भी बनी रहेगी और दाग भी साफ हो जाएगा। आठ, हर किसी को लहसुन छीलने में ज़्यादा दिक्कत होती है, ऐसे में अगर यह पहले से ही छिले हुए होंगे तो आपको आसानी होगी। नौ, आलू को काटने के बाद इसे तुरंत ठंडे पानी में डालकर रखें, इससे आलू काफ़ी समय तक काले नहीं होंगे। दस, छोलों को ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए छोले उबालते समय तेज़पत्ता, बड़ी इलायची और लौंग डाल दें। ग्यारह, चेहरे पर शीशे जैसी चमक पाने में खीरा बेहद मददगार साबित हो सकता है। खीरे में भरपूर मात्रा में पानी मौजूद होता है, ऐसे में इसका सेवन शुष्क स्किन को भी हाइड्रेट और तरोताज़ा रखने में मदद करता है। इसके अलावा खीरे में विटामिन सी, कैफीन, एसिड सहित कई एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं जो त्वचा पर होने वाले फ्री रेडिकल्स, रिंकल्स के प्रभाव को कम करने में असरदार माने जाते हैं। बारह, अदरक लहसुन का पेस्ट बनाने के बाद इसमें एक चम्मच नमक और एक चम्मच गरम तेल डाल दें, इससे पेस्ट ज़्यादा समय तक खराब नहीं होगा। तेरह, सब्जियां या सलाद बहुत छोटे आकार में काटने से उनकी पौष्टिकता कम हो जाती है, इसलिए सब्जी और सलाद को थोड़ा बड़े टुकड़ों में ही काटना चाहिए। चौदह, सब्जियों पर चिपकी गंदगी और बैक्टीरिया साफ करने के लिए फिटकरी के पानी का उपयोग कर सकते हैं। पंद्रह, खाली पेट दूध वाली मीठी चाय पीने से आपका वजन भी बढ़ता है, जिस वजह से आप एक्टिव होने के बजाय सुस्त महसूस करने लगते हैं। आपको आज के हमारे टिप्स कैसे लगे आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड के बीच इसे ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल वाली घंटी के बटन को दबाएं, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहेगा। Thank you.